चोड़ी चोड़ी कहानिया शिखातीं बड़ी बड़ी बातें आज की कहानिये की वक्की है जिसको पचीस साल की उमर होते होते संसार से वेरागिय हो गया संसार छोड़ा साधू बन गए तपस्षिया चालू की गुरू का अस्रम जोहिन किया तपशिया करते करते उनके पंदरा साल गुजर गए पंदरा साल कठिन तपशिया की और पंदरा साल की कठिन तपशिया के बाद उनको शक्ती मिली कि पानी पर वो चल सके एक दिन उन्होंने पानी पर चलते चलते नदी पार की और बहुत खुश हुए अपनी शक्ती पर और अपनी शक्ती पाने की खुशी में दोड़े दोड़े गुरू के पास गए और गुरू को हाथ जोड़ करके कहा गुरू जी गुरू जी गुरू जी मेरी कठिन साधना का फल मुझे मिल गया अब मेरे पास इतनी शक्ति आ गई है कि मैं पानी पर चल करके नदी पार कर सकता हूँ गुरुची ने उनको देखा और गुरुची हस करके बोले अरे अज्यानी पंद्रा साल की तपश्या में पंद्रा साल की कठिन साधना के बाद तुम्हें सक्ति मिली है पानी पर चल करके नदी पार करने की वो तो कोई भी आदमी आठाने एक रूपिया मला को दे करके कर सकता है जो काम आठाने में हो सकता है जो काम एक रूपिये में हो सकता है वो ताकत, उस काम करने की ताकत को तुमने 15 साल की कठिन तपश्या से पाया, तो कौन सी बड़ी बात हो गई? गुरुजी हमें सिखाते हैं बड़ी सीख, आज हमें graduate होने को लगते हैं 15 साल, अपने आप से हम एक सवाल पूछें, क्या graduate होने के बाद हमने जितना सीखा, जितनी काबिलियत हमने अपनी बढ़ाई, उसके लिए 15 साल जरूरी थे क्या? क्या हम ये ग्यान, ये स्किल, ये मानसिक्ता 15 साल से कम में नहीं बना सकते? ये प्रस्न, शायद हमारी आँखे खुलेगा, जरूरी है, सभी विद्यार्खियों ने, सभी सिच्चकों ने, और उन सब लोगों ने ये प्रस्न पूछना चाहिए, अपने आप से, अपने बच्चों से, अपने विद्यार्खियों से. ग्रेचुएट होने में 15 साल जो लगे, वो लगने जरूरी थे क्या? अगली कहानी में हम फिर मिलते हैं, धनिवा, नमस्ते, थेंक यू.